नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आज के मुख्य समाचार के इस वीडियो में, जहां हम आपके लिए हर दिन लेकर आते हैं देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरें। एक एक करके 50 बड़ी खबरों को सिर्फ 10 मिनट में जानेंगे। वीडियो के साथ अंत तक बने रहें। साथ ही आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक जरूर कर दें। साथ ही वीडियो के नीचे दिए गए इस लाल रंग के सब्सक्राइब बटन को दबा लें और इस घंटी को भी दबाएं ताकि आपको दिन भर की बड़ी खबरों की जानकारी लगातार मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को फटाफट शुरू करते हैं। ज्यादा मोबाइल सिम कार्ड रखने वालों के लिए बड़ी खबर, सरकार ने तय की लिमिट, अब एक व्यक्ति रख पाएगा सिर्फ इतने सिम। जी हां, अगर आपने भी अपने नाम पर कई सारे मोबाइल सिम कार्ड ले रखे हैं तो एक खबर आपके काम की है। जी हां, सरकार ने एक व्यक्ति के लिए सिम कार्ड की संख्या तय कर दी है, इसलिए मौजूदा सभी सिमों का नए सिरे से वेरिफिकेशन किया जा रहा है। दूरसंचार विभाग यानी डॉट ने सभी टेलीकॉम कंपनियों से देश में नौ से ज्यादा मोबाइल कनेक्शन रखने वाले ग्राहकों का फिर से सत्यापन करने को कहा है। केवाईसी होने के बाद इस बात का पता आसानी से लगाया जा सकता है कि किस व्यक्ति के नाम पर किन किन कंपनियों के कितने सिम हैं। डॉट ने अपने आदेश में कहा कि जो सिम वेरीफाई नहीं होंगे उन्हें बंद कर दिया जाएगा। जम्मू और कश्मीर, उत्तर पूर्व और असम में छह से ज्यादा कनेक्शन रखने वाले ग्राहकों के सिम को वेरीफाई किया जाएगा। और अगली बड़ी खबर की बात करें तो सरकार का बड़ा फैसला, अब केवल बीआईएस सर्टिफाइड कंपनियां ही बनाएगी शिशु आहार। एफएसएसआई ने जारी किया ड्राफ्ट नियम। जी हां, नवजात बच्चों की सेहत से खिलवाड़ को रोकने के लिए सरकार ने बड़ा फैसला किया है। सरकार ने न्यूट्रिशन एंड फूड को बीआईएस सर्टिफिकेशन में लाने का फैसला किया है। नए नियम के तहत अब केवल बीआईएस सर्टिफाइड कंपनियां ही शिशु आहार बनाएगी। नॉन बीआईएस सर्टिफाइड कंपनियों को शिशु आहार बनाने और बेचने की अनुमति नहीं होगी। सरकार के इस फैसले से बीआईएस सर्टिफिकेशन का इस्तेमाल कर रही कंपनियों को फायदा होगा। वहीं नवजातों के लिए शिशु आहार बनाने वाली अनऑर्गेनाइज्ड सेक्टर की कंपनियों को बड़ा झटका लगा है। वहीं आयुर्वेद के नाम पर फूड प्रोडक्ट का धंधा करने वाले सावधान हो जाएं। सरकार इसके लिए भी नए नियम बना रही है। ये नियम उन दावों को लेकर है जो फूड प्रोडक्ट की कंपनियां अपने ब्रांड को आयुर्वेदिक बताकर बेचती है। ये दावे कितने सही होते हैं अब उनकी जांच होगी। और अगली बड़ी खबर की बात करें तो शुरुआती दिनों में ज्यादा खतरनाक है ओमिक्रॉन वेरिएंट। डेल्टा के मुकाबले चार दशमलव दो गुना तेज रफ्तार से फैलता है वेरिएंट। जी हां, दुनिया के अलग अलग देशों में कोरोना वायरस का ओमिक्रॉन वेरिएंट सामने आ रहा है। ऐसे में इसके अधिक संक्रामक होने को लेकर सवाल उठाए जा रहे हैं। जापान के वैज्ञानिकों द्वारा की गई एक स्टडी में पाया गया है कि नए वेरिएंट अपने शुरुआत दिनों में डेल्टा वेरिएंट के मुकाबले चार दशमलव दो गुना अधिक संक्रामक है। डेल्टा वेरिएंट की वजह से दुनिया भर में कोरोना मामलों में वृद्धि हुई थी। वर्तमान में ओमिक्रॉन वेरिएंट की वजह से कई मुल्कों ने फिर से ट्रेवल बैन लगाना शुरू कर दिया है। इसके अलावा नए प्रतिबंध भी लगाए जा रहे हैं। ओमिक्रॉन वेरिएंट तेजी से फैलता है और स्वाभाविक रूप से वैक्सीन के जरिए बनी इम्यूनिटी से बच जाता है। और अगली बड़ी खबर की बात करें तो उत्तर प्रदेश में अनफिट पुलिसकर्मियों की छटनी करेगी योगी सरकार, मुख्यालय ने जारी किया आदेश। जी हां, उत्तर प्रदेश की योगी सरकार अनफिट पुलिसकर्मियों की छटनी करने जा रही है। सरकार ने 50 साल की उम्र पार कर चुके अनफिट पुलिसकर्मियों को सेवानिवृत्ति देने का निर्णय लिया है। इसके लिए पुलिस मुख्यालय की तरफ से सभी जिले के पुलिस अधीक्षकों को पत्र भी भेजा गया है और उनसे अनफिट पुलिसकर्मियों की सूची तैयार करने को कहा गया है। मीडिया रिपोर्ट के अनुसार ये आदेश उत्तर प्रदेश पुलिस के अतिरिक्त महानिदेशक द्वारा जारी किए गए हैं। आदेश में कहा गया है कि सभी जिलों में 50 वर्ष की आयु सीमा पार कर चुके कांस्टेबल से लेकर निरीक्षक स्तर तक के पुलिसकर्मियों की स्क्रीनिंग की जाएगी। स्क्रीनिंग में भ्रष्ट, अनफिट और गैर अनुशासित पाए जाने वाले पुलिसकर्मियों को सेवानिवृत्ति दी जाएगी।
और अगली बड़ी खबर की बात करें तो कोरोना वैक्सीन की दो डोज लेने के बाद नौ महीने तक तीसरे डोज की ज़रूरत नहीं, ये बूस्टर डोज नहीं, तीसरा डोज कहलाएगा। जी हाँ, कोरोना वायरस के लगातार सामने आ रहे नए नए वेरिएंट, खासकर ओमिक्रॉन वेरिएंट के खतरनाक तेवर को देखते हुए दुनिया भर में बूस्टर डोज की मांग तेज़ी से बढ़ी है और भारत में भी बूस्टर डोज की अनुमति दिए जाने की पुरजोर मांग की जा रही है। लेकिन स्वास्थ्य मंत्रालय ने साफ़ किया है कि दोनों डोज लेने वालों के लिए नौ महीने तक तीसरी डोज लेने की ज़रूरत नहीं है। सूत्रों के अनुसार स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण से संबंधित संसदीय समिति की बैठक में स्वास्थ्य मंत्रालय की ओर से खुलासा किया गया है कि कोरोना वायरस के दो डोज ले चुके लोगों को अगले नौ महीने तक तीसरे डोज लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। अगर तीसरा डोज लेते हैं तो यह बूस्टर डोज नहीं बल्कि तीसरा डोज कहलाएगा। और अगली बड़ी खबर की बात करें तो पीएम किसान योजना में हुआ बड़ा बदलाव। अब ई केवाईसी पूरी किए बिना नहीं आएगी किस्त। ऐसे में अगर आप इसका लाभ उठाना चाहते हैं तो तुरंत ई केवाईसी पूरा कर लें। जी हाँ, पीएम किसान निधि योजना की दसवीं किस्त का इंतज़ार कर रहे हैं। बारह करोड़ से अधिक लाभार्थी किसानों के लिए बड़ी खबर है। पीएम किसान सम्मान निधि योजना 2021 में मोदी सरकार ने बड़ा बदलाव किया है। जल्द ही जारी होने वाली अगली किस्त का पैसा आपको तभी मिलेगा जब आप ई केवाईसी पूरा कर लेंगे। इसके बिना आपकी किस्त लटक सकती है। सरकार ने इस योजना में यह अनिवार्य कर दिया है। पोर्टल पर कहा गया है कि आधार आधारित ओटीपी प्रमाणीकरण के लिए किसान कॉर्नर में ई केवाईसी विकल्प पर क्लिक करें और बायोमेट्रिक प्रमाणीकरण के लिए निकटतम सीएससी केंद्र से संपर्क करें। और अगली बड़ी खबर की बात करें तो चीन का क्या है इरादा? सिनजियांग में बना रहा तीस एयरपोर्ट, सैनिकों की तेज करेगा आवाजाही, भारत से सीमा पर जारी किया हाई अलर्ट। जी हाँ, भारत से लगे इलाकों में अपनी सेना का मूवमेंट तेज करने के लिए चीन तीस नए एयरपोर्ट बनाने की तैयारी में है। भारत से लगे सिनजियांग और तिब्बत इलाकों में सेना की वेस्टर्न थिएटर कमांड को सुविधा देने के लिए तीस एयरपोर्ट तैयार किए जाएँगे, जिससे सैनिकों की आवाजाही में कोई दिक्कत न आए। वेस्टर्न थिएटर कमांड चीनी सेना की सबसे बड़ी मिलिट्री कमांड है। इसी कमांड पर भारत के साथ लगती सीमाओं की ज़िम्मेदारी है। सीमाई इलाकों में कुछ एयरपोर्ट्स बन चुके हैं और काम चल रहे हैं, वहीं कुछ को जल्द बनाने की तैयारी है। इसमें से तीन एयरपोर्ट तिब्बत स्वायत्त प्रदेश में होंगे। इससे भारत चीन के बीच सीमा पर तनाव फिर से बढ़ सकता है। कमरे में बैठकर भी नहीं है आप सुरक्षित। राजधानी के घरों में सेफ़ लिमिट से उनतीस गुना तक ज़्यादा है पॉल्यूशन। जी हाँ, दिल्ली एनसीआर में इस साल दिवाली के बाद से ही लगातार प्रदूषण ने लोगों की दिक्कतें बढ़ाई है। घर से बाहर निकलने पर लोगों का सांस लेना तक मुश्किल हो रहा है। इस बीच एक स्टडी सामने आई है जिसमें दावा किया गया है कि राजधानी के घरों के अंदर भी प्रदूषण बहुत अधिक है। एक स्टडी में दावा किया गया है कि राजधानी के घरों के अंदर भी प्रदूषण बहुत अधिक है। स्टडी के अनुसार राजधानी में सर्दियों के दौरान कम आय वाले और अधिक आय वाले घरों के अंदर भी पीएम 2.5 का स्तर WHO की सेफ़ लिमिट से 23 और उनतीस गुना तक अधिक रहता है। रिसर्च में कहा गया कि लोगों को पता ही नहीं है कि उनके घरों की हवा साफ़ नहीं है और वह बिना किसी चिंता के घरों में खुद को सुरक्षित महसूस करते हैं। और अगली बड़ी खबर की बात करें तो बिहार में शराब के काले कारोबार को रोकने के लिए बनाई जाएगी विशेष फोर्स, हर ज़िले में होगी तैनाती।
जी हाँ, बिहार में शराब के काले कारोबार को रोकने के लिए विशेष फोर्स बनाई जाएगी। ये फोर्स हर जिले में तैनात होगी। शराब पर प्रतिबंध के बीच इसके अवैध कारोबार पर रोक लगाने के लिए जिला स्तर पर अब एंटी लीकर टास्क फोर्स का गठन किया जाएगा। कहा जा रहा है कि इस टास्क फोर्स की जिम्मेदारी खासकर ग्रामीण इलाकों में होने वाले शराब के अवैध कारोबार पर लगाम लगाने की होगी। बिहार के एक वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक की माने तो यह टास्क फोर्स जिला पुलिस के अधीन होगी, जो बड़ी कार्रवाई करने में भी सक्षम होगी। उन्होंने कहा कि जिले में कम से कम पाँच से छह ऐसी टास्क फोर्स का गठन करने को कहा गया है, जो ग्रामीण क्षेत्रों में शराब के धंधे पर लगाम लगा सके। ये फोर्स स्वतंत्र रूप से शराब के काले धंधे को रोकने की कार्रवाई करेगी। और अगली बड़ी खबर की बात करें तो आम आदमी को महंगाई का झटका, नहाना और कपड़े धोना भी महंगा, प्रमुख कंपनी ने बढ़ाए दाम। जी हाँ, देश के लोगों को अब अपने घरेलू खर्च में और झटका लगने जा रहा है। रोजमर्रा की जरूरत के साबुन सर्फ के दामों में फिर से बढ़ोतरी हुई है। हिंदुस्तान यूनिलीवर लिमिटेड ने नहाने व कपड़े धोने के साबुन, डिटर्जेंट और अन्य उत्पादों के दाम बढ़ा दिए हैं। एचयूएल ने डिटर्जेंट श्रेणी में एक किलोग्राम और पाँच सौ ग्राम दोनों पैक के लिए व्हील की कीमत बढ़ाए हैं। यह बढ़ोतरी तीन दशमलव पाँच प्रतिशत की गई है। इसी तरह सर्फ एक्सेल जैसे महंगे उत्पादों के दाम भी बढ़ाए गए हैं। अब एक किलोग्राम पैकेट के लिए चौदह रुपए ज्यादा खर्च करने पड़ेंगे। वहीं कंपनी ने अपने लोकप्रिय साबुन लक्स और लाइफ बॉय के दाम भी बढ़ा दिए हैं। इनके दाम करीब आठ से बारह फीसदी बढ़ाए गए हैं। कंपनी के अनुसार कीमतों में बढ़ोतरी कच्चे माल के दामों में वृद्धि के चलते हुए हैं। और अगली बड़ी खबर की बात करें तो मध्य प्रदेश में जल्द लागू होगा नया मोटर एक्ट, ट्रैफिक नियम तोड़ने पर लगेगा भारी जुर्माना। जी हां, मध्य प्रदेश में अब जल्द ही Indian motor vehicle amendment act 2019 लागू होने जा रहा है। इस नए एक्ट में ड्राइविंग लाइसेंस जारी करने जैसे नियमों को सख्त और यातायात नियमों के उल्लंघन पर अधिक जुर्माने का प्रस्ताव किया गया है। बता दें कि ट्रैफिक नियम तोड़ने पर सख्त सजा होगी। इस बिल में प्रावधान है कि कोई नाबालिग वाहन चलाते हुए एक्सीडेंट करता है तो उसके पेरेंट्स को तीन साल तक जेल होगी। वाहन रजिस्ट्रेशन भी रद्द कर दिया जाएगा। जुर्माने की रकम भी कई गुना बढ़ाई गई है। बगैर हेलमेट बाइक चलाने पर एक हजार रुपए तक जुर्माना और तीन महीने तक लाइसेंस रद्द करने का प्रावधान है। आपातकालीन वाहनों को रास्ता नहीं देने और अयोग्य होने के बावजूद गाड़ी चलाने के लिए दस हजार रुपए का जुर्माना लगाया जाएगा। और अगली बड़ी खबर की बात करें तो झारखंड की हेमंत सोरेन सरकार विधानसभा में पेश करेगी एंटी लीचिंग बिल, मौत की सजा का होगा प्रावधान। जी हां, झारखंड की हेमंत सोरेन सरकार ने भीड़ पर हमलों और लीचिंग की घटनाओं को रोकने के लिए झारखंड विधानसभा अपने आगामी सत्र में एक एंटी लीचिंग बिल पेश कर सकती है, जिसमें कठोर से कठोर सजा देने का प्रावधान हो सकता है। सूत्रों की माने तो लीचिंग करने वालों के लिए मौत की सजा का भी प्रावधान होगा। एक अधिकारी ने बताया कि लीचिंग रोकथाम विधेयक झारखंड विधानसभा के आगामी सत्र में आने की संभावना है। इस सत्र के दौरान यह विधेयक पेश किया जाएगा। बता दें कि झारखंड में मॉब लिंचिंग एक बड़ी समस्या के रूप में उभरी है, जिसके चलते अब हेमंत सोरेन सरकार ने इसके खिलाफ कानून बनाने का फैसला किया है। और अगली बड़ी खबर की बात करें तो केरल में गाय भैंस खरीदने के लिए पैंतालीस हजार की सब्सिडी दे रही है सरकार। पोल्ट्री फार्म के लिए भी ले सकते हैं पैसा। जी हां, केरल सरकार ने अपने प्रदेश के नागरिकों के लिए सुभिक्षा केरलम स्कीम शुरू की है। प्रदेश के किसानों को इस स्कीम के तहत वित्तीय सहायता मिलेगी। किसानों को पहले केरल सरकार के एक खास पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन कराना होगा। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन के लिए kisan A I M S dot Kerala dot G O V dot in पर विजिट कर सकते हैं।
इसी पोर्टल पर किसान अपनी पात्रता भी चेक कर सकेंगे कि वे इस योजना के हकदार हैं या नहीं। यह पूरी तरह से कृषि से जुड़ी स्कीम है, जिसका मकसद किसानों को वित्तीय सहायता देने के साथ प्रदेश में खाद्य सुरक्षा स्कीम को भी बल देना है। गाय भैंस खरीदने के लिए पैंतालीस हजार रुपए की सब्सिडी मिलेगी। इसके अलावा किसान पोल्ट्री, मत्स्य पालन, छोटे डेयरी फार्म, चारे की खेती आदि के लिए भी सरकार से सब्सिडी ले सकते हैं। दोस्तों, आज की खबरों में बस इतना ही। इसी तरह हर रोज काम की खबरें जानने के लिए आप हमेशा हमारे साथ जुड़े रहें। हमारे साथ जुड़ने के लिए वीडियो के नीचे दिए गए इस लाल रंग के सब्सक्राइब बटन को दबा लें और इस घंटी को भी दबाएं ताकि आपको हर खबर की सटीक जानकारी मिल सके। जय हिंद, जय भारत।